जो संविधान की तरफ आंख उठाकर भी देखेगा, जो संविधान को बदलने की बात करेगा, उसकी आंखें निकाल ली जाएगी। जी हां, यह कहना है Lalu Yadav का, राजद सुप्रीमो Lalu Yadav का। नमस्कार, मैं हूं प्रियदर्शन और आप देख रहे हैं News4Nation। और आंखें निकालने की ये बातें क्यों शुरू हुई है, तो इसके पीछे की वजह यह है कि आजकल चुनाव का दौर चल रहा है। लोकसभा चुनाव को लेकर के सत्ता पक्ष हो या फिर विपक्ष हो, उनके बरबोले नेताओं की ओर से बार-बार कई किस्म की बातें की जा रही हैं। तो इनमें कई नेताओं द्वारा बार-बार यह भी कहा जा रहा है कि आप हमें बहुमत दीजिए, हम संविधान बदल देंगे। तो ऐसे ही नेताओं को एक प्रकार से सख्त चेतावनी देते हुए अब राजद सुप्रीमो Lalu Yadav ने कहा है कि जो संविधान बदलने की बात करेगा, जो संविधान को बदलने के लिए उसकी तरफ आंख उठाकर देखेगा, उसकी आंखें निकाल ली जाएगी, क्योंकि यह संविधान किसी ऐरे गहरे का नहीं है, बल्कि यह तो बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का बनाया संविधान है और इसे बदलने की कोई बात भी ना सोचे। दरअसल Lalu Yadav ने संविधान बदलने को लेकर के जो अलग-अलग किस्म के आरोप प्रत्यारोप का दौर चल रहा है, उन सबके बीच सोशल मीडिया पर भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ निशाना साधा है। और इसी दौरान Lalu Yadav ने आंख निकालने वाली बातें भी की हैं और उसमें उन्होंने विरोधियों को जोरदार तरीके से अपने अंदाज में निशाने पे लिया है। दरअसल Lalu Yadav ने संविधान बदलने को लेकर के जो अलग-अलग किस्म की बातें चल रही हैं, उन सबके बीच सोशल मीडिया पर आज एक ट्वीट किया है और उसमें Lalu Yadav लिखते हैं कि भाजपा के वरिष्ठ नेता लगातार संविधान बदलने और समाप्त करने का दावा कर रहे हैं, लेकिन प्रधानमंत्री और इनके शीर्ष नेता इस पर कुछ कार्रवाई करने की बजाय इसके बदले उन्हें इनाम स्वरूप चुनाव लड़वा रहे हैं। ये बीजेपी वाले चाहते क्या हैं? इन्हें संविधान, दलितों, पिछड़ों, आदिवासियों और गरीबों से समस्या क्या है? संविधान बदल ये देश से सम-, समता, स्वतंत्रता, बंधुता, सामाजिक न्याय और आरक्षण खत्म करना चाहते हैं। ये लोगों को आरएसएस और पूंजीवादियों का गुलाम बनाना चाहते हैं। संविधान की तरफ आंख उठाकर भी देखा तो इस देश के दलित, पिछड़ा और गरीब लोग मिलकर इनकी आंख निकाल लेंगे। बार-बार संविधान बदलने की बात कर ये क्या साबित करना चाहते हैं? हमारा संविधान बाबा साहब अंबेडकर ने लिखा है, किसी ऐरे गहरे बाबा ने नहीं। लोकतंत्र में यकीन रखने वाले इस देश के न्यायप्रिय, अमन पसंद और दलित पिछड़े तुम्हें औकात मिला देंगे। तुम कौन होते हो संविधान बदलने वाले? दरअसल हम अगर आपको बात करें कि संविधान बदलने की ये बातें क्यों, तो पिछले कुछ समय से अगर आप देखेंगे तो कई बार मौके बेमौके नेताओं ने कई ऐसी बातें की हैं जिसमें यहां तक कह दिया गया है कि आप हमें बहुमत दीजिए, हम संविधान बदल देंगे। अगर आप याद करें तो कर्नाटक के भी एक भाजपा नेता ने संविधान बदलने की बात की थी। इसके अतिरिक्त देश के कई अन्य नेताओं पर भी इसी किस्म के आरोप लगे थे कि उन्होंने सार्वजनिक रूप से संविधान बदलने की बातें की थी। और हाल के दिनों में जब लोकसभा चुनाव को लेकर के प्रचार अपने पूरे जोर पर चल रहा है, तो इस दौरान भी समय समय पर कई नेता अपने बरबोले बयानों में ऐसी बातें बोल जाते हैं जिसमें वे संविधान बदलने को लेकर के अलग-अलग किस्म की बातें कर देते हैं। तो ऐसे ही नेताओं को निशाने पे लेते हुए अब Lalu Yadav ने ये बातें कही हैं और उन्होंने सीधे-सीधे इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भी कटघरे में खड़ा किया है कि एक ओर भाजपा के वरिष्ठ नेताओं द्वारा संविधान बदलने की बातें की जाती हैं, ऐसा दावा किया जाता है कि आप हमें अगर पूर्ण बहुमत देंगे, बड़े स्तर पर हमें 400 पार का नारा साकार करने में मदद करेंगे तो हम संविधान बदल लेंगे, तो दूसरी ओर प्रधानमंत्री ऐसे लोगों पर कार्रवाई करने के बजाय उन्हें चुनाव लड़वा रहे हैं, टिकट दे रहे हैं। तो ऐसे ही लोगों को निशाने पे लेते हुए राजद सुप्रीमो Lalu Yadav ने इस बार उन पे, पे निशाना साधा है और यहाँ तक कहा है कि जो लोग हमारे संविधान पर आंख उठाकर देखेंगे उन्हें देश के गरीब, दलित, पिछड़े उनके सा, सामने आएंगे और उनकी आंखें निकाल लेंगे। यानी कि जो बाबा साहब का बनाया हुआ संविधान है उसमें हेर फेर करने, उसे बदलने की बात अगर कोई करेगा तो ऐसे लोगों के खिलाफ देश के गरीब, दलित एकजुट हैं, पिछड़े एकजुट हैं और ऐसे लोगों को सख्त जवाब और मुंहतोड़ जवाब हर तरीके से दिया जाएगा, यानी कि लोकसभा चुनाव में भी दिया जाएगा। तो एक और जहां लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी की ओर से अलग-अलग किस्म की बातें की जा रही हैं, तो वहीं भाजपा को निशाने पर लेता हो, लेते हुए Lalu Yadav ने भाजपा को और pm modi को ही कटघरे में खड़ा किया है कि आप तो संविधान बदलने की बातें करते हैं, तो ऐसे में संविधान बदलने की आपकी बातें कभी भी सच साबित नहीं होंगी और इसके खिलाफ जो देश के तमाम लोग हैं वह किसी भी वर्ग के हों वह एकजुट हैं और आपका पूरा प्रतिकार किया जाएगा।